इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटेरनिट से ली गई है। पेशियों में दर्द, पीट दर्द, दांत दर्द या कान और गले में दर्द से राहत देने के लिए भी किया जा सकता है। जायमुफलाम डी टैबलेट को खाने के साथ लेना चाहिए। यह आपको पेट की गरबड़ी से बचाएगा। आपको इसे नियमित रूप से अपने डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लेना चाहिए। डॉक्टर द्वारा बताये गए डोस से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तेमाल न करें। इस दवा के कुछ सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सीने में जलन, डायरिया, दस्ट, भूक में कमी और अपच शामिल है। अगर इन में से किसी भी साइड इफेक्ट से आप परेशान हैं या समय के साथ वो ठीक नहीं होते हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इस दवा का इस्तिमाल करने से पहले अपने डॉक्टरों से परामर्श करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अ